अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम ये देखेंगे कि हम TPACK के फ्रेमवर्क को कितने इफ़ेक्टिव तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आपने जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है, TPACK को जब भी आप याद करेंगे, ये टीचर्स ट्रेनिंग के लिए है। ये जब हम टीचर्स को ट्रेनिंग दे रहे होते हैं स्कूल्स के अंदर आ, या छुट्टियों के दौरान कि आप और कितनी अच्छे तरीके से पढ़ा सकते हैं, उस ट्रेनिंग के डिफरेंट पार्ट होते हैं जिसके अंदर उनका कंटेंट नॉलेज इंप्रूव कराया जाता है, नई पेडागॉजिकल टेक्निक सिखाई जाती हैं और डेफिनेटली इसमें टेक्नोलॉजी इंटीग्रेट की जाती है। अब हमारे सामने इंपॉर्टेंट चीज़ों में ये आता है कि टीचर्स को किन चीज़ों को सामने रखना चाहिए आ, जब वो इस फ्रेमवर्क के साथ काम कर रहे होते हैं। तो हमारे पास जो इम्पॉर्टेंट चीज़ें आती हैं वो ये हैं कि teacher must be receptive to few essential concepts in order to apply the TPACK framework effectively. क्या कॉन्सेप्ट्स हैं वो? आ, सबसे पहला कॉन्सेप्ट तो इसके अंदर ये आता है कि आप एजुकेशन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर सकते हो अपने स्टूडेंट्स के साथ, जबकि इस चीज़ को सामने रखते हुए कि उनका इस वक्त करंट नॉलेज लेवल क्या है और उनकी करंट स्किल लेवल क्या है। अब इसके दो फ़ायदे होते हैं। जब आप टेक्नोलॉजी को अपने स्टूडेंट की करंट स्किल लेवल के साथ और नॉलेज लेवल के साथ मैच करते हो तो एक तो ये होता है कि जो उनकी करंट नॉलेज स्किल है वो और स्ट्रेंथन होती है और मजबूत होती है, उन्हें अपने सब्जेक्ट पे और कमांड हासिल होती है। बल्कि इसके साथ साथ जो उस सब्जेक्ट में आगे डेवलप होना होता है और आगे आने वाली स्किल्स और नॉलेज हैं उसके अंदर भी उन्हें बेहतर सपोर्ट मिलती है। स्टूडेंट जो हैं जो हमारे क्लासरूम के अंदर आते हैं वो डिफरेंट बैकग्राउंड से आते हैं। अभी भी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं कि स्टूडेंट के पास ऑलरेडी आपके टेक्नोलॉजिकल और कंटेंट नॉलेज जो है मौजूद हो। कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनके पास मौजूद नहीं होता। आ, ये भी हो सकता है कि स्टूडेंट ने ऑलरेडी ये जो गैजेट्स हैं और ये किताबें जो आप उनसे शेयर कर रहे हैं या डिफरेंट आप तरीके शेयर कर रहे हैं वो उन्होंने ऑलरेडी एक्सपीरियंस किए हों। आप पर कई स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने वो एक्सपीरियंस नहीं किए होंगे या कभी गैजेट्स और टेक्नोलॉजी को उस तरह इस्तेमाल नहीं किया होगा। आ, आप जब कंटेंट के जो कॉन्सेप्ट पढ़ाने जा रहे हैं, चाहे वो उर्दू है, इंग्लिश है, साइंस है, मैथ है, आर्ट है, कंप्यूटर है, इस्लामियात है, पाकिस्तान स्टडी है, उनमें डिफरेंट कॉन्सेप्ट होते हैं। तो जब हम उन्हें टेक्नोलॉजी के साथ इंटीग्रेट करके पढ़ाते हैं तो डेफिनेटली उसकी शक्ल बदल जाती है, उसकी रिप्रेजेंटेशन डिफरेंट होती है। बिल्कुल इसी तरीके से जब हम पैडागॉजी की बात करते हैं, आर्ट ऑफ टीचिंग, जिसके अंदर लेसन प्लान बनाना है, जिसके अंदर आपकी असेसमेंट करना है, जिसके अंदर आपकी एक्टिविटीज़ डेवलप करना है, जिसके अंदर आपके इंस्ट्रक्शन के मेथड आते हैं, जब हम उसके अंदर टेक्नोलॉजी को इंसर्ट करते हैं तो डेफिनेटली कम्युनिकेशन का तरीके बदल जाते हैं।
इसी तरीके से आप ये भी देखते हैं कि डिफरेंट किस्म का जो आपका कंटेंट के कॉन्सेप्ट हैं, जब हम उसको टेक्नोलॉजी के साथ इंटीग्रेट करते हैं और एडटेक के साथ इंटीग्रेट करते हैं तो हमें कई दफ़ा डिफरेंट स्किल्स भी सीखनी पड़ती हैं और हमें ये देखना पड़ता है कि स्किल लेवल क्या है। और वो स्किल लेवल ना सिर्फ कंटेंट में जानना ज़रूरी है बल्कि टेक्नोलॉजी में भी जानना ज़रूरी है कि क्या ये टेक्निकल स्किल्स मुझे आती हैं एज अ टीचर या मुझे कैसे सीखनी है, और मैं बच्चों को जब सिखाऊंगी और असाइनमेंट्स दूंगी, प्रेजेंटेशन दूंगी तो क्या बच्चे इसको इस्तेमाल कर लेंगे, क्या उन्हें किस किस्म की सपोर्ट की ज़रूरत होगी। टेक्नोलॉजी को इस वक्त अगर जब हम देखते हैं तो मोस्टली हमें ये नज़र आता है कि शायद टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का टेक्नोलॉजी से कोई बहुत ज़्यादा इंटीग्रेशन नहीं है, ताल्लुक़ नहीं है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आ, हमारे पास मोस्ट ऑफ द टाइम जो हमें बताया जाता है, जो सॉफ्टवेयर या ऐप्स हम इस्तेमाल करते हैं प्रोफेशनल डेवलपमेंट के सेमिनार्स में या अपने कोर्सेज़ के अंदर, वो ये बताया जाता है आपने इन ऐप्स को किस तरीके से चलाना है, इसके फ़ीचर्स क्या हैं और ये कैसे आ, जो है इस्तेमाल किए जाते हैं। ये नहीं बताया जाता कि जो सब्जेक्ट आप पढ़ाने जा रहे हैं उस सब्जेक्ट में ये ऐप आपको कंटेंट में, पेडागॉजी में कैसे मदद करेगा, आपके लेसन प्लान बनाने में कैसे मदद करेगा, असेसमेंट में एक्टिविटीज़ बनाने में कैसे मदद करेगा। यही वो इम्पॉर्टेंट फीचर है जो मिश्रा और कोलर ने फाइंड आउट किया था। और उनका कहना ये था कि जो हमारे बुनियादी चार इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से हमारी सक्सेसफुल इंटीग्रेशन नहीं हो पाती इवन टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में, प्रोफेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम में, कि टीचर एम्पावर नहीं हो पाते और वो समझ नहीं पाते कि टेक्नोलॉजी को हम अपनी क्लासरूम में पढ़ाते हुए, असेसमेंट करते हुए, एक्टिविटीज़ बनाते हुए, स्टूडेंट की लर्निंग स्टाइल्स को फाइंड आउट करते हुए और कंटेंट डिलीवरी में कैसे इस्तेमाल करेंगे। चार इश्यूज़ क्या हैं? सबसे पहले एक तो ये कि टेक्नोलॉजी बहुत तेज़ी से चेंज होती रहती है, उसके साथ कॉप अप करना नई टेक्नोलॉजी के साथ बहुत से लोगों को ये काम बहुत मुश्किल लगता है। दूसरी चीज़ ये है कि मोस्ट ऑफ द टाइम जो हमारे पास सॉफ्टवेयर्स होते हैं आ, उनका बुनियादी मकसद होता है बिजनेस ओरिएंटेड, ना कि एजुकेशन ओरिएंटेड। जब हम सॉफ्टवेयर सिखाते हैं किसी भी स्टूडेंट को आ, या टीचर्स को आ, ताकि वो ये ऐप्स जो हैं वो इस्तेमाल करें, तो हम ये बताते हैं ये ऐप इस्तेमाल कैसे करना है, इसके फ़ीचर्स क्या हैं, इसमें क्या क्या कुछ हो सकता है। हम ये नहीं बताते कि ये आपकी टीचिंग में, आपके लेसन प्लान में कैसे इंटीग्रेट होगा और इसे बच्चों के साथ आप कैसे यूज़ करेंगे। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर आ जाती है आ, कि आ, इसको हम कहते हैं the situation nature of the classroom. अब वो ये क्या करती है, it present the third issue, जिसका मतलब है सेपरेटिंग टेक्नोलॉजी यूज़। क्या हम हमारा जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है वो कैसे हम इंटीग्रेट करने की जगह उसको हम अलग कर देते हैं। अब मोस्ट ऑफ द टाइम हमारी जो इंस्ट्रक्शनल वीडियोस होती हैं आ, वो फिट फॉर ऑल होती हैं। इसका मतलब ये कि अगर आपकी क्लास डिफरेंट है, उसकी रिक्वायरमेंट डिफरेंट है, उसकी नीड्स डिफरेंट हैं, तो वीडियो नहीं चेंज हो सकती, वो सेम ही रहेगी। ऐप मोस्टली चेंज नहीं हो पाते, वो सेम ही रहते हैं।
इसी तरीके से लास्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि हमारा फोकस क्या होता है जब हम टीचर ट्रेनिंग में सिखा रहे होते हैं लोगों को कि किस तरीके से टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करना है। हम ये बताते हैं कि क्या फ़ीचर्स हैं, इनको कैसे इस्तेमाल करना है, ये क्या कह रहा है, इसमें किस किस्म की एबिलिटीज़ हैं, ना कि हम ये सिखाएं how to use it in the instruction, कैसे इंस्ट्रक्शन के अंदर इस्तेमाल करना है, असेसमेंट के अंदर इस्तेमाल करना है, एक्टिविटीज़ डेवलप करने के अंदर इस्तेमाल करना है।